Hello friends, Weave and Splash channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और मिट्टी से डो बनाकर मैंने उसे कुछ घंटों के लिए रख दिया था। उसके बाद ये काफ़ी स्मूथ और सॉफ्ट हो गया है, तो मुझे लगता है ये अब अच्छा काम करेगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने इसमें एक बेस बनाकर और गणपति की मूर्ति बनाने का प्रयास कर रही हूँ मैं। मुझसे जितना अच्छा बन सके मैं कोशिश करूँगी, क्योंकि हम इंसानों की कहाँ बस की बात है कि हम उस भगवान को बना पाएँ जिसने हमें क्या पूरे ब्रह्मांड को बनाया है। और मैं तो बिल्कुल नहीं कर सकती हूँ, तो बस अपना प्रयास कर रही हूँ। और हाँ, इंसानों को उसने इतनी काबिलियत ज़रूर दी है कि हम उसके निराकार स्वरूप को साकार रूप देकर उसके सामने अपनी आराधना, अपनी भावनाओं को व्यक्त करके उसका धन्यवाद कर सकें। और ये व्रत त्यौहार उत्सव इसीलिए तो हम सब मनाते हैं ना कि उसके सामने हम अपनी कृतज्ञता को समर्पण कर सकें। तो यहाँ आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने गणपति के हाथ इस तरह से बना लिए हैं। अब मैं उनके सिर का स्ट्रक्चर इस तरह से बनाऊंगी, इस तरह से मैं बनाऊंगी। और इसके बाद बस आप जैसा देख सकते हैं मैं उनके कान इस तरह से बना रही हूँ, दो बॉल्स बनाकर और उनके कान बना रही हूँ। फ्रेंड्स, कैमरा मेरा ठीक से ना रख पाने के कारण एक्चुअली मेरा ट्राइपॉड ख़राब हो गया, मैंने दूसरा ऑर्डर किया है, तो आ, शायद आप लोगों को देखने में थोड़ी सी असुविधा हो रही हो, तो प्लीज़ उसके लिए मुझे माफ़ कर दें। बस मेरा ट्राइपॉड आने वाला है, तो अब आगे की वीडियो आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगी। पर बनाना ज़रूरी था, जो मैं बना रही थी तो उसको टाइम से शेयर करना भी ज़रूरी था, इसलिए मैंने ये जो है किसी तरह जुगाड़ करके कैमरे को रख के मोबाइल को और मैंने ये वीडियो बनाई है। तो प्लीज़ इसके लिए इस चीज़ को अवॉइड करें। अब यहाँ मैं गणेश जी के आ, हार बना चुकी हूँ, उनके कंगन बना रही हूँ, पैर के पाजेब बनाऊँगी मिट्टी से। और आप देख सकते हैं जैसा कि इस तरह से मैंने बनाने का प्रयास किया है। दोस्तों, यूँ तो बाज़ार में बहुत सुंदर सुंदर मूर्तियाँ उत्कृष्ट कलाकारों के द्वारा बनाई हुई मिलती हैं, पर अपने हाथ से बनाकर और उस मूर्ति को प्रतिष्ठित करके घर में जब हम पूजा अर्चना करते हैं ना, तो जो भावनाएं हमारी बनाते बनाते भी इस मूर्ति के साथ जुड़ जाती हैं और हम जब पूजा अर्चना अपने घर में करते हैं ना, तो उसकी भावनाओं को तो व्यक्त करना ही कठिन होता है। पिछले कई वर्षों से मैंने ये प्रयास जारी रखा है। आगे मैं गणपति से बस यही चाहूँगी कि मेरा ये प्रयास हमेशा जारी रहे और मैं अपनी श्रद्धा के अनुसार जैसी भी मूर्ति उनकी गढ़ पाती हूँ, रच पाती हूँ, बस बनाकर मैं उनकी पूजा अर्चना करती रहूँ। उनका आशीर्वाद मुझे और हमारे भक्तों को, हमारे चैनल्स के सभी फ्रेंड्स को, व्यूवर्स को मिलता रहे। अब फ्रेंड्स, ये तो रही फीलिंग्स की बात, पर एक सामाजिक और समाज को देखते हुए भी ये बहुत सुरक्षित तरीका है। जब हम Eco-friendly murti बनाते हैं या नहीं बना पाते हैं तो लाते हैं, तो हम अपने नेचर को सुरक्षित रख पाते हैं, जो कि हमारी रक्षा खुद करता है नेचर। तो हम नेचर को बचा पाते हैं इको फ्रेंडली मूर्तियाँ बनाकर। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी कोशिश करें केमिकल से, रंगों से, केमिकल वाले रंगों से बचने की। और हाँ, मूर्ति का विसर्जन आप अपने घर के बागीचे में या जो गमला हो आपके यहाँ, छोटा सा जो टेरिस गार्डन हो, वहाँ गमले में या टब में करके उस विसर्जित पानी को, जल को आप अपने बागीचे की ही मिट्टी में डालें, उसमें कोई पौधा लगाएं, तो उसकी, उससे भी हमारा एनवायरनमेंट सुरक्षित होगा, हमारी नदियाँ सुरक्षित रहेंगी और जो ट्रैफिक में भीड़ होती है, जाम लगता है, उसको भी हम बचा पाएंगे। और फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात है कि हमारे गणपति का और पॉजिटिव वाइब्रेशन का एहसास हमें हमेशा रहेगा। तो फ्रेंड्स, ये सुंदर सी हमारे गणेश जी की मूर्ति बनकर तैयार हो गई है। आप सबको हमारे गणेश जी कैसे लग रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को जिसने नहीं किया है। तो बाय बाय दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। हैप्पी ganesha chaturthi.